साथियों, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर एम सुधीश आपके साथ आज Professional Learning Community के बारे में चर्चा करने आया हूँ। Chhattisgarh में हम लोगों ने पिछले लगभग पाँच साल से अधिक का वक्त हो गया एलिमेंट्री लेवल पर, अर्थात कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक के जो शिक्षक हैं उनके माध्यम से हमने Professional Learning Community चलाया हुआ है। और ये प्रोफेशनल लर्निंग कम्युनिटीज मासिक तौर पर संकुल स्तर पर आयोजित होने वाली बैठकों में आपस में बैठकर चर्चा करते हैं। इनके लिए प्रतिमाह हम एजेंडा भी भेजते हैं चर्चा के लिए। इसके अलावा वे सोशल मीडिया के माध्यम से आपस में जुड़े हुए हैं और एक दूसरे को सिखाने का काम कर रहे हैं, एक दूसरे के साथ नई नई बातें साझा करते हैं। तो साथियों, अब हम आप सभी के सहयोग से Chhattisgarh में हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी लेवल पर भी Professional Learning Community चलाना चाहते हैं और इसी उद्देश्य से प्रोफेशनल Professional Learning Community के बारे में जानकारी देने के लिए मैं यह स्लाइड आपके साथ साझा कर रहा हूँ। चलिए Professional Learning Community के बारे में बात कर शुरू करने से पहले एक केस स्टडी के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा। यह case study the great escape नामक फिल्म की घटना पर आधारित है और यह घटना द्वितीय विश्व युद्ध के समय 250 सैनिक इस जेल से भाग निकले, उसके बारे में विस्तार से इस केस स्टडी में समझाने का प्रयास किया गया है। The great escape ये वास्तविक घटना सन 1944 में हुई थी और इसकी पूरी जो घटना है वो बर्लिन से 100 मील दूर एक जेल के भीतर की यह घटना है जो कि ग्रेट एस्केप नामक फिल्म में बताई गई है। जर्मन इस जेल को एस्केप प्रूफ मानते थे, अर्थात जर्मन ये मानते थे कि इस जेल से कोई भी कभी भी बाहर नहीं निकल सकता। बहुत स्ट्रांग जेल के रूप में इसे जाना जाता था। इस जेल में एक बार कैदियों के एक ग्रुप ने भागने की ठानी। उन्होंने तय किया कि सभी 250 कैदी एक ही रात में यहाँ से भाग निकलेंगे। इतनी बड़ी संख्या में भागने के बारे में इससे पहले कभी किसी ने सोचा नहीं होगा। इस हेतु सभी कैदियों में बहुत अधिक समन्वय की आवश्यकता थी। 250 लोग हैं, 250 लोगों को जेल से निकलना है और यदि वो आपस में तालमेल नहीं करेंगे तो ये बात लीक हो जाएगी जेलर को और फिर सारा प्रोग्राम चौपट हो सकता था। तो काफी समन्वय की आवश्यकता थी।
इस कार्य के लिए सबसे पहले एक टीम बनी। ये कार्य काफ़ी महत्वपूर्ण था, पूरे तरह से प्लान करके करना था, इसलिए इसके लिए एक टीम बनी। सब टीम में सभी सदस्यों को अलग अलग कार्य एवं जिम्मेदारियाँ सौंपी गई। जैसे कुछ लोगों को सर्वे का काम दिया गया कि कैसे भागना चाहिए, रास्ता वगैरह की जानकारी, कुछ को खुदाई का काम, कुछ को मिट्टी जो खुदाई से निकलेगा उसको कहाँ पर निपटारा किया जाए, कुछ लोगों को पहरेदारों पर नज़र रखने का काम, उनको भटकाने का काम, सुरंग में हवा, प्रकाश आदि की व्यवस्था का काम और जासूसी जैसे काम। इस तरह से जितने भी अलग अलग काम सोचे जा सकते थे, सोचकर सभी लोगों को देने का प्रयास किया गया। खोदने की आवाज़ जो रात को ये लोग खोद रहे थे जेल के भीतर, उसकी आवाज़ को दबाने के लिए गायकों का दल भी गठित किया गया था कि वो इतनी ज़ोर ज़ोर से गाना गाएँ कि खोदने की आवाज़ जेल में पुलिस को सुनाई न दे। एक आवश्यक सामग्री की भी सूची बनाई गई। खोदने के लिए उपकरण चाहिए थे, कंबल चाहिए थे, चाकू, हथियार, रस्सी, बिजली आदि। ये सभी सामान को बाहर से भीतर चुरा कर चुपचाप लाना था ताकि किसी को पता न चले। लगातार क्या कहाँ से लाना है इसके बारे में काफ़ी सोचने की ज़रूरत थी, प्लान करने की ज़रूरत थी। कुछ लोग सैनिकों को बहलाने, फुसलाने और घूस देने में लगे रहे। मतलब सबके लिए अलग अलग काम था उनकी क्षमता के आधार पर। सभी के पास उनकी योग्यता के अनुरूप काम था। इनमें से कोई दर्जी, लुहार, कलाकार, बढ़ई था। कुछ लोग सुरक्षा कर्मचारियों की गतिविधियों पर नज़र रखते थे और कुछ गोपनीय संदेश का अभ्यास करवाने का काम भी करते थे। एक वर्ष के कठिन मेहनत के बाद मार्च 1944 को 220 लोग जेल से बाहर निकलने के लिए तैयार थे, अर्थात सुरंग आदि बन गई थी। एक मिनट में एक व्यक्ति को बाहर निकालने की योजना थी। जिन कैदियों को जर्मन भाषा आती थी वो ट्रेन से एवं जिनको नहीं आती थी वो रात के अंधेरे में यात्रा एवं दिन को कहीं छिपे रहने की योजना थी ताकि किसी के चंगुल में न फंस पाए। जब पहला कैदी सुरंग से बाहर निकला तो समझ में आया कि मुहाना, जो सुरंग का मुहाना है वो काफ़ी छोटा है। एक मिनट में एक व्यक्ति के बदले इससे बाहर निकलने में एक घंटे में केवल बारह लोग ही निकल पा रहे थे। सैनिकों को सुरंग का पता चलते तक मात्र छियासी लोग ही बाहर निकल पाए थे, जबकि इसमें 220 लोगों के निकलने का प्लान था। लेकिन जब तक सैनिक पता चल जाए तब तक केवल छियासी लोग ही निकल सके। नाजियों में इस घटना से कोहराम मच गया। पूरे देश में रेड अलर्ट घोषित किया कर दिया गया, क्योंकि काफ़ी बड़ी संख्या में कैदी जो सैनिक है दुश्मन देश के, वो बाहर निकल चुके थे।
इनमें से अधिकांश कैदियों को पकड़ लिया गया। हिटलर द्वारा इनको कड़ी सजा दी गई। केवल तीन को ही भागने का अवसर मिल पाया। यद्यपि यह योजना विफल हो गई, पर दुनिया के इतिहास में सामूहिक रूप से किसी काम को अंजाम देने का यह ऐतिहासिक उदाहरण है। तो साथियों याद रखें, द ग्रेट एस्केप. इस पूरे कार्य में सभी लोगों का एक एक मिनट, एक एक घंटे, प्रत्येक दिन, प्रत्येक रात, पूरे एक साल तक कंसंट्रेटेड डिवोशन एंड विजिलेंस की आवश्यकता थी। काफी सिंसियरिटी, पूरा एक साल लग गया। इन लोगों ने अपने अपने काम को ध्यान से इसको करने में सफलता पाई। इतनी बड़ी संख्या में, इतने लंबी अवधि तक, इतने खतरनाक काम के लिए इतनी लगन, मेहनत और हिम्मत का उदाहरण शायद ही कहीं और मिलेगा। Lesson one, team work is birthed when you concentrate on we instead of me. Me की जगह वी की भावना जब हम लाएँगे तब टीम वर्क पैदा होता है। Lesson two, the mission is conscious, the goal is more important than the role. Goal important है भूमिका की तुलना में। कौन किस भूमिका में है वो उतना महत्वपूर्ण नहीं है, बल्कि गोल, सभी लोग मिलकर जिस चीज के लिए काम कर रहे हैं वो ज्यादा महत्वपूर्ण है, मिशन ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तीसरा लेसन इस केस स्टडी से, कोलैबोरेशन इज मल्टीप्लिकेशन. जितना आप एक दूसरे से कोलैबोरेट करोगे, मिलकर काम करोगे, उतने ही गुना आपको सफलता मिल सकती है। All union is strength, all discord is danger. एक एकता जो है वो ताकत है, और यदि आप विभेद पैदा करेंगे तो वो एक खतरनाक स्थिति है। चौथा लेसन इस केस स्टडी से, committed and consistent, there are no half hearted champions. आधे अधूरे से मान काम नहीं कर सकते, कमिटमेंट चाहिए और कंसिस्टेंसी चाहिए, लगातार किसी काम को कर सकना। बीच में छोड़ने की आदत बहुत खराब होती है। कंसिस्टेंट तरीके से कमिटमेंट के साथ यदि हम काम करेंगे तभी हम चैंपियन बन सकते हैं। पांचवा लेसन है इस केस स्टडी से, कंसोलिडेटिंग कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन को बहुत अच्छे से सुरक्षित रखना है, कंसोलिडेट करना है। छठवां लेसन है कि टीम में बहुत सारी बातें हो सकती हैं, बहुत सारे अलग अलग विचार हो सकते हैं, लेकिन केवल एक हार्ट होगा, एक अंदर से जो आत्मा है वो एक होगी। बातें बहुत सारी हो सकती हैं, अलग अलग लोग अलग अलग विचार रख सकते हैं। सातवां लेसन है टीम। टीम का जो अर्थ आप सभी जानते होंगे, T together, E everyone, A accomplishes, M miracles.
सभी जो लोग हैं आपस में मिलकर ही मिरेकल कर सकते हैं, जादू कर सकते हैं। It takes team work to make the dream work. यदि हमको अपने सपने को साकार करना है तो टीम वर्क की ज़रूरत होगी, तभी हम ड्रीम ड्रीम को वर्कआउट कर पाएँगे। चलिए अब देखते हैं, हमने ये देख लिया कि एक टीम बनाने की ज़रूरत है, तभी हम अच्छी टीम बनेगी, तभी PLC सब सफल हो सकता है। तो एक अच्छी टीम बनाने के लिए क्या करना होगा? एक दूसरे के प्रति विश्वास और समर्पण होना चाहिए, तभी अच्छी टीम बनेगी। ईगो नहीं होना चाहिए आपस में काम करते समय, लेट गो द ईगो. आपसी प्रतिद्वंदिता बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, मिलजुल कर काम होना चाहिए। आपस में संवाद निरंतर जारी रखना चाहिए, कायम रखना चाहिए। एक दूसरे के प्रति अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, सिंपैथी, एम्पैथी होनी चाहिए। दूसरे के जूते में पैर रखकर देखना चाहिए, उनके नजरिए से हमको देखकर उनके प्रति संवेदनशील होना चाहिए। विभिन्नता में एकता होनी चाहिए। PLC में बहुत सारे लोग होंगे, अलग-अलग विचारे विचार वाले होंगे, तो उन, लेकिन उनमें एकता होनी चाहिए। अच्छी टीम के लिए अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी, ज़िम्मेदारी बहुत जरूरी है, जवाबदेही जरूरी है। और कॉन्फ्लिक्ट हो, यदि आपस में वाद विवाद हो, तो वो खुले तरीके से कम्युनिकेट करना चाहिए, बातचीत करना चाहिए। इसके अलावा कॉमन गोल होना चाहिए। जैसे आप चित्र में देख रहे हैं कि एक टीम जो है वो पटरी को इस तरफ से ले जाना चाह रही है, दूसरी टीम पटरी को दूसरे तरफ से ले जाना चाह रही है। ऐसे में गाड़ी नहीं चल सकती। सबका, दोनों का गोल कॉमन होना चाहिए। फिर है डेलीगेट अथॉरिटी। जो अथॉरिटी है, जो आपके पास जिम्मेदारियाँ हैं, काम है, उनको दूसरों को सौंपते रहना चाहिए ताकि वो लोग भी लीडर के रूप में तैयार हो सके। आप ही स्वयं सारे काम ना करें, आप अथॉरिटी दूसरों को डेलीगेट करते चलें। तो ये कुछ था जो ग्रेट एस्केप नामक फिल्म से हमने सीखा, और इसी का जो महत्वपूर्ण बिंदु है वो हम लोग Professional Learning Community के बारे में जानते हुए सीखने और समझने का प्रयास करेंगे। Professional Learning Community वास्तव में शिक्षकों को एक दूसरे के सीखने का अड्डा है। एक शिक्षक के रूप में आमतौर पर आप क्या-क्या काम करते हैं? बच्चों को पढ़ाने का काम करते हैं, अलग-अलग प्रकार के प्रकोष्ठ होते हैं, उसमें आप रजिस्टर चलाते हैं, फाइल चलाते हैं, बाकी चीजें मैनेज करते हैं। एक्सपोजर विजिट में सीखने के लिए इधर-उधर जान जाने का भी कभी-कभी चांस मिलता है। विभिन्न बैठकें होती हैं, बैठकों में जाना होता है, बहुत सारे गैर शैक्षिक कार्य भी करने होते हैं।
लेकिन इन सब के बावजूद शिक्षक को नया सीखने के अवसर कहाँ कहाँ मिलते हैं? कहाँ कहाँ ऐसे जगह है जहाँ पर शिक्षक नया सीख सकता है? स्टाफ रूम में अपने साथियों से सीख सकता है, लेकिन कितने साथी हैं आपके पास जो इस तरह की बातें करते हैं? प्रधान अध्यापक या प्राचार्य से सीख सकते हैं, लेकिन आपको अपना प्राचार्य कब खाली बैठे मिलेंगे जो आपको सिखा सके? मासिक बैठकें यदि आप लेते हैं तो इस दौरान सीख सकते हैं। शिक्षक प्रशिक्षण जो कभी कभार होता है, सेकेंडरी लेवल में तो बहुत कम होता है, तो इस दौरान भी सीख सकते हैं। और विभिन्न शैक्षिक पत्र पत्रिकाओं को भी लाकर अपने स्कूल में रखकर उन पे चर्चा और उन पे पढ़ाई करके भी नई नई बातें सीख सकते हैं। शैक्षणिक समर्थन के लिए शिक्षकों के पास कौन कौन सी संस्थाएँ हैं? यदि आप संस्थाओं की बात करेंगे तो हमारे पास टीचर्स ट्रेनिंग के लिए एस है, हर ज़िले में DIET district institute of education and training है, ब्लॉक और क्लस्टर लेवल पे ब्लॉक रिसोर्स सेंटर और क्लस्टर लेवल पे क्लस्टर रिसोर्स सेंटर स्थापित हैं। लेकिन इतना सब होने के बावजूद क्या हमें इन केंद्रों से आवश्यकता अनुसार विभिन्न प्रशिक्षण में शामिल होने का अवसर मिल रहा है? यदि नहीं मिल रहा है तो इन चीज़ों को कैसे आसान बनाएँ ताकि हम अपने विषय में बहुत अच्छे से दक्षता प्राप्त कर सकें और बच्चों के साथ बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें विषय से संबंधित बता सकें। इसके लिए एसओएस है, शेयर ऑन सॉल्व। हमारे जो कंसर्न है उसको आपस में शेयर करें। फिर है ओन द प्रॉब्लम, जो भी समस्या है उसको स्वयं ज़िम्मेदारी लें। और तीसरा है सॉल्व द प्रॉब्लम टुगेदर, सबके साथ मिलकर प्रॉब्लम को सॉल्व करने का प्रयास करें। आज के दौर में हम अपने विद्यार्थियों में सक्रिय शिक्षण पद्धति के मामले में सीखने के संबंध में कौन कौन से गुण चाहते हैं? यदि एक विद्यार्थी तो नियमित रूप से बच्चे सीखना जारी रखें, आप चाहेंगे कि ये गुण होना चाहिए। एक दूसरे के साथ मिलकर सीखने का प्रयास करना, ये गुण भी अत्यंत आवश्यक है। ये दो गुण यानी सीखने में रुचि लगातार लेते रहें टीचर, और दूसरा एक दूसरे से मिलकर सीखने का प्रयास करें। आप अपने विद्यार्थियों को तब तक एक दूसरे से मिलकर एक दूसरे के साथ समन्वय से बेहतर और सतत रूप से सीखने वाला नहीं बना सकते जब तक यह गुण शिक्षक के रूप में हम में स्वयं न आ जाए। यानी हम ये बात करें कि आप लोगों को एक दूसरे से सीखना चाहिए और स्वयं हम टीचर के रूप में एक दूसरे से सीख नहीं रहे हैं, तो इसका मतलब है कि हम दूसरे विद्यार्थियों से इस प्रकार की अपेक्षा नहीं कर सकते। कोलेब्रेशन क्यों आवश्यक है? नई चीजें सीखने के लिए समन्वय क्यों आवश्यक है? आ, जो सक्सेसफुल स्टूडेंट्स होते हैं, उनका सीखना तब ज़्यादा अच्छे से संभव हो पाता है जब वे किसी समस्या को लेकर एक साथ अपने दोस्तों के साथ उसका सॉल्यूशन खोजने का प्रयास करते हैं। इसलिए कोलेबोरेशन अत्यंत महत्वपूर्ण है। समन्वय का मतलब एक व्यवस्थित प्रक्रिया जिसमें हम एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं, जिसमें हम अपने व्यक्तिगत एवं सामूहिक परिणामों को सुधारने के लिए एक दूसरे पर निर्भर करते हैं और जिससे कि हमारे व्यवसायिक कौशलों का भी विकास हो सके। इस बात पर कभी शंका न करें कि नागरिकों का एक छोटा समूह दुनिया को बदल सकता है। वास्तव में अब तक दुनिया की तस्वीर बदलने वाले छोटे समूह ही हैं। ये काफ़ी इम्पोर्टेंट है। हायर सेकेंडरी लेवल पे हमारे पास बत्तीस पैंतीस हजार शिक्षक हैं। वे सभी यदि Professional Learning Community का ग्रुप शामिल करके सदस्य बन जाएँ तो वो उनमें से छोटा सा ग्रुप भी बदलाव लाने की मादा रखता है, क्षमता रखता है।
हाँ।
आप यदि शाला में बच्चों की उपलब्धि में सुधार के लिए समूह बनाना चाहें, Professional Learning Community बनाना चाहें, तो कुछ मुहावरे आपको जरूर याद करने चाहिए। जैसे एक अकेला चना नहीं फोड़ सकता। इसी प्रकार से और भी मुहावरे हैं जो ये समझाने का प्रयास करेंगे कि PLC में अकेले काम नहीं होता, बहुत सारे शिक्षक आपस में मिलकर PLC को सक्रिय कर सकते हैं। PLC में जो मुख्य बातें होती है, एक तो लर्निंग, सीखने पर फोकस होता है, कोलैबोरेटिव कल्चर होता है, एक दूसरे से मदद करके काम करते हैं ताकि सीख सके सभी। कलेक्टिव इंक्वायरी, करंट रियलिटी के आधार पर मिलजुल कर इंक्वायरी करते हैं, सत्य की खोज करते हैं। एक्शन ओरिएंटेड होता है, लर्निंग बाय डूइंग पर फोकस होता है PLC का। A commitment to continuous improvement, पहले PLC ने जो काम किया दूसरी बार जब काम करेंगे तो उसमें काफी मंथन करेंगे, सोच विचार करेंगे और तब जाकर कंटिन्यूअस इम्प्रूवमेंट के लिए काम करेंगे। रिजल्ट ओरिएंटेड होता है PLC, कुछ न कुछ परिणाम आपको ठोस दिखाना होगा। Administrator assurance and teacher commitments, teacher का कमिटमेंट होना जरूरी है और एडमिनिस्ट्रेटर जो है इनको एश्योर करें इनके काम के लिए। अब आप यदि Professional Learning Community high school higher secondary level पर बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले ये सोचें कि कौन-कौन इसमें शामिल होंगे, इनकी बैठकें कब होंगी, इसके माध्यम से PLC के माध्यम से आप क्या-क्या करना चाहेंगे, क्यों गठन करेंगे, इन PLC को हायर सेकेंडरी लेवल पे कैसे चलाएँगे, इनकी बैठकों का आयोजन कहाँ पर किया जाएगा और इसमें यदि संचालन में कुछ खर्च आता है तो वो खर्च कहाँ से मीट आउट होगा।
अब यदि high school, higher secondary level पर PLC बनाना चाहते हैं तो इसकी शुरुआत कैसे करेंगे? अपने आसपास का माहौल एवं संसाधनों से परिचित हो जाएँ, सक्रिय एवं कुशल मानव संसाधनों की पहचान कर उन्हें शामिल करें, सबके साथ अपने PLC के लिए विजन, मिशन एवं लक्ष्य निर्धारित करें, समय समय पर बैठने के लिए स्थान होना चाहिए और समय निर्धारित होना चाहिए, आपस में संवाद के लिए एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जैसे व्हाट्सएप हो गया, टेलीग्राम हो गया। PLC के काम के लिए कम से कम पाँच बिंदु निर्धारित होना चाहिए, पाँच क्षेत्र निर्धारित होना चाहिए जिसमें आपका PLC काम करना चाहेगा। PLC को काम करने के तरीकों को जानने के लिए एक उन्मुखीकरण करने की आवश्यकता होगी काम शुरू करने से पहले। छोटे छोटे लक्ष्यों से हमको शुरू करना होगा अपने काम को, स्मॉल टास्क में बांटते हुए स्टार्ट स्मॉल हमको करना होगा और छोटी छोटी सफलताओं का जश्न मनाएँ, सेलिब्रेट सक्सेस। ये नहीं कि एक सफल हो गए हम चुपचाप बैठे हैं, इतना बड़ा काम आपने किया है बाहर निकलकर, उसके बाद जो काम कर रहे हैं उसका सफलताओं का जश्न मनाना चाहिए। PLC को आसपास का माहौल और संसाधन से कैसे परिचित होना चाहिए? सबसे पहले विभाग किस क्षेत्र में जोर दे रहा है, प्राथमिकता क्या है, ये देखना चाहिए। आसपास सीखने के लिए किस किस प्रकार के माहौल है, नेगेटिव लोगों से बिल्कुल दूरी बनाए रखें और ऐसे लोग जो एक दूसरे से सीखना चाहते हैं उनको साथ उन साथ लेकर हमको चलना चाहिए। स्कूलों को सहयोग हेतु आसपास किस प्रकार के संसाधन हमें मिल सकते हैं उसको खोजने का प्रयास करें और बच्चों की उपलब्धि सुधारने हेतु किन क्षेत्रों में काम करना चाहिए इसकी भी जानकारी लेते चलें। PLC में सक्रिय एवं कुशल मानव संसाधन की पहचान के लिए संकुल में, स्कूल में, ब्लॉक में, जिले में कोशिश करें देखने की कि कौन ऐसे लोग हैं जो अपने PLC को सक्रिय रख सकते हैं। शासकीय शिक्षकों के अलावा अन्य विभाग या किसी भी अन्य जगह से इच्छुक लोगों को भी लिया जा सकता है। गैर शासकीय या शासकीय संस्थाओं के प्रतिनिधि विशेषज्ञ जो आपके उद्देश्यों की पूर्ति में सहयोग देने के इच्छुक हों उन्हें ले सकते हैं। पालकों एवं समुदाय से पढ़े लिखे इच्छुक व्यक्ति को ले सकते हैं। सेवानिवृत्त शिक्षक या अन्य शिक्षक जो स्कूल के लिए समय देना चाहते हो और उनके पास पर्याप्त अनुभव और विशेषज्ञता हो उन्हें भी लिया जा सकता है।
PLC में आपको विजन, मिशन और लक्ष्य निर्धारित करना होगा। क्या क्या करना चाहते हैं ये मिशन में लिखना होगा। विजन के बारे में लिखते समय आपको स्कूल को कहाँ से कहाँ ले जाना है, भविष्य में क्या देखता देखना चाहते हैं उसकी जानकारी। यथासंभव विजन और मिशन बहुत छोटा और स्पष्ट होना चाहिए। लक्ष्य को छोटा और स्मार्ट बनाना होगा। बैठने के लिए कार्यशालाओं के लिए जगह ढूंढ कर रखें। संकुल केंद्र या शाला, आपकी शाला स्वयं हो सकती है। स्कूलों को बदल बदल के भी लिया जा सकता है। बीआरसी भवन या डाइट में भी ट्रेनिंग किया जा सकता है। और यानी सबसे पहला काम है बैठने के लिए नियत स्थान। दूसरा जो सबसे इम्पोर्टेंट है PLC की सफलता के लिए सबको समय निकालना आवश्यक है। स्कूल समय के अलावा छुट्टियों में भी बैठने के लिए तैयार होना चाहिए, तभी आपके PLC के माध्यम से कुछ सुधार हो सकेगा। PLC में आपस में संवाद के लिए उचित प्लेटफॉर्म होना चाहिए। सभी सदस्यों को लगातार संवाद करना आवश्यक है। जरूरी नहीं है कि हर बैठक में आमने सामने ही संवाद हो। स्कूल या घर में रहकर भी उद्देश्यों की पूर्ति की जा सकती है। टेक्नोलॉजी का उपयोग कर निरंतर संवाद किया जा सकता है। और कुछ प्लेटफॉर्म जो संवाद के लिए होते हैं, WhatsApp, email, mobile, Facebook, Twitter, Skype, इनका उपयोग किया जा सकता है। PLC के लिए आपको काम करने के लिए कुछ विषय खोजने होंगे, जैसे पठन सामग्री इकट्ठा करना, गणित को कैसे पढ़ाएं, खेल खेल में कैसे पढ़ाएं, लेखन कौशल कैसे विकसित करें, अभिव्यक्ति या बोलने का कौशल कैसे विकसित करें, नाटक के माध्यम से कैसे पाठ को पढ़ाएं, कबाड़ से जुगाड़ टेक्निक, ऑडियो विजुअल सामग्री, बिना दंड के कैसे अनुशासन दें, आयु अनुरूप कक्षा में कैसे बच्चों को प्रवेश दिलाएं और सामुदायिक सहभागिता या सोशल ऑडिट कैसे करें। ये कुछ और क्षेत्र हैं जिस पे हम काम करके प्रपोजल बना के आगे देख सकते हैं। PLC को समय समय पर उन्मुखीकरण करना आवश्यक है ताकि क्षमता निर्माण किया जा सके। सीखने के लिए वातावरण होना चाहिए, पाठ्य पठन सामग्री उपलब्ध होनी चाहिए, सक्रिय शिक्षकों को एक्सपोजर विजिट का भी मौका देना चाहिए, कार्यशालाएं और ट्रायल सीखने के अवसर होने चाहिए, विषय विशेषज्ञों को समय समय पर आमंत्रित करते रहना चाहिए। PLC को छोटे लक्ष्यों के साथ शुरू करें और थिंक बिग, स्टार्ट स्मॉल और स्केल फास्ट, इसको देखना है। छोटी छोटी सफलताओं का जश्न मनाना अत्यंत आवश्यक है। The bottom line is that there is just no way to create good schools without good teacher. अच्छे टीचर नहीं होंगे तब तक अच्छा स्कूल नहीं बन सकता।
तो शिक्षकों को PLC से क्या क्या लाभ मिलेगा? अकेलापन कम होगा, PLC गठन हो जाएगा तो परस्पर ज़िम्मेदारी लेके बच्चों की उपलब्धि में हम सुधार करेंगे। शिक्षण एवं अधिगम के क्षेत्र में नवीन ज्ञान का संचार होगा, उपस्थिति में सुधार होगा और कार्यस्थल पर खुशी दिखाई देगी। विद्यार्थियों को लाभ, अकादमिक परिणाम में सुधार होगा, शाला त्यागी दर में कमी आएगी, अनुपस्थिति में कमी आएगी, भेदभाव नहीं होगा विद्यार्थियों में। और एक सामान्य भ्रांति है PLC में, मैं चाहूँगा कि उससे भी दूर कर लिया जाए। सबसे पहले इसकी कठिन प्रक्रियाएँ हैं, अपनाना संभव नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। शक्तिशाली एवं कुछ गर गुजरने वाला लीडरशिप टीम मिलना मुश्किल है, खोजेंगे तो क्या नहीं मिलता, अच्छी टीम मिल सकती है। टीम में इतना बड़ा बदलाव की शक्ति नहीं, आप करके देखें बदलाव दिखाई देगा। छोटी छोटी सफलताओं पर जश्न न मनाना, इससे ओवर कॉन्फिडेंस होता है, ऐसा नहीं करना चाहिए, पर यह गलत है। छोटी छोटी सफलताओं पर जश्न मनाते हुए आगे बढ़ना चाहिए। एक और आम भ्रांति है कि हमारे यहाँ तो टीम भावना लाना असंभव है, तो यह भी भ्रांति गलत है, आपको ही इसे तोड़ना होगा। यदि आप PLC की बैठक आयोजित करना चाहते हैं तो उसमें कुछ नॉर्म्स होना चाहिए, जैसे शुरुआत समय से करें, अंत भी समय पर कर लें, उपस्थिति लें, एजेंडा तैयार करके उस पर चर्चा करें, सबकी भूमिकाओं पर ध्यान दें, एजेंडा से बाहर न जाएँ, बैठक को उपयोगी बनाएँ, लंबी भूमिकाएँ अनावश्यक न बांटें, निर्णय लेने हेतु सबको साथ लें और सबको सहभागी बनाएँ। PLC के कार्य तय करते समय हमें सबसे महत्वपूर्ण बात इस बात पर ध्यान देना होगा कि हमें अपने बच्चों की आँख से देखने का प्रयास करें कि बच्चों को क्या-क्या लाभ हमारे PLC के माध्यम से होगा। एक दूसरे से सीखने का कल्चर कैसे लाएँगे, इसके बारे में भी सोचें। PLC का मुख्य उद्देश्य किस चीज को बढ़ाने के लिए है, किस चीज को ऊपर उठाने के लिए है, उस पर भी चर्चा करें। गठन के लिए आपकी क्या योजना है, नाम कैसे रखा जाएगा, ये सारा सोचना है। नाम के लिए मैंने ये सुझाव दिया है कि इंग्लिश में नाम होना चाहिए। सबसे पहले एक यदि पेज खाली रखें आप तो उसमें PLC लिखने के बाद ये PLC हाई स्कूल का या हायर सेकेंडरी का है तो एचएस कर दें, उसके बाद ब्लॉक का नाम लिखें और उसके बाद लास्ट में डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखें। तो नाम लिखने का भी तरीका होता है, कोई बेहतर नाम आपको खोजना होगा। PLC सक्रिय होकर काम कर रहा है कि नहीं, इसको भी देखने का प्रयास करें।
तो साथियों, ये PLC के बारे में कुछ मूलभूत जानकारी थी। उम्मीद है कि आपको Chhattisgarh में प्रारंभिक स्तर पर चल रहे PLC के बारे में कुछ आइडियाज़ मिल गए होंगे। अब हम आपके साथ मिलकर हाई स्कूल एवं हायर सेकेंडरी स्तर पर PLC का गठन कर रहे हैं। इस वीडियो को बहुत अच्छे से देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। इसे एक बार और अवश्य देख लेवें ताकि PLC को हम सक्रिय रूप से Chhattisgarh में PLC की अवधारणा को, PLC की बातों को शिक्षकों में आत्मसात करवाते हुए उसे लगातार जारी रखने का प्रयास हम लोग करेंगे। लास्ट में मैं एक लाइन से अपनी बात रखूँगा। Act on an idea to make it happen. Act on an idea to make it happen instead of thinking to make it happen. केवल सोचते रहेंगे और चीजें हो जाएँगी, ऐसा नहीं संभव है। किसी भी आइडिया को सोचने के बाद उस पर एक्ट इमीडिएटली करना होगा, तभी वो आइडिया जो है वो हैपन होगा, अर्थात संभव हो पाएगा। केवल सोचते रहेंगे तो नहीं होगा। मेरा इशारा आप समझ गए होंगे। आप सभी से अनुरोध है कि अपने अपने विषय के लिए एक अच्छा, तगड़ा, मजबूत Professional Learning Community बना लें, ताकि उनके साथ धीरे धीरे हम लोग आपस में मिलकर काम कर सकें। धन्यवाद।